हेलो दोस्तों, HINDI KI BINDI channel में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज मैं आप सभी को CUET की जो परीक्षा PG MA Hindi की है उसका प्रीवियस ईयर का पेपर कराने जा रही हूँ। तो देखिए, किसी भी परीक्षा की तैयारी से करने से पहले उसका प्रीवियस ईयर का पेपर देखना जो है बहुत ज़रूरी होता है, ताकि जो आपकी आगे की परीक्षा हो तो आपको जो है स्तर पता चल सके कि किस प्रकार के प्रश्न जो है इससे पूछे जाते हैं। तो ये आप देख सकते हैं कि ये 24 सितंबर 2021 को जो परीक्षा हुई थी एनटीए की, ये उसका क्वेश्चन पेपर है। तो चलिए मैं इन सभी प्रश्नों को आप सभी को दिखाती हूँ कि किस प्रकार के प्रश्न जो है पूछे गए थे। तो यहाँ पर ये हिंदी का प्रश्न पत्र है। तो चलिए प्रश्न, पहला प्रश्न है, संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी है? तो अनुच्छेद 343 के अंतर्गत आता है। अगला प्रश्न है, हिंदी को संवैधानिक तौर पर कब स्वीकार किया गया था? तो ये स्वीकार किया गया था 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को। अगला प्रश्न है, शिव शंभू के चिट्ठे किसकी रचना है? तो ये बाल मुकुंद गुप्त की रचना है। अगला प्रश्न है, सरहपा का संबंध किस काव्य धारा से है? तो सरहपा का संबंध जो है सिद्ध काव्य धारा से है। अगला प्रश्न है, तुलसीदास ने किस भाषा में काव्य रचना की है? तो यहाँ देखिए, तुलसीदास की जो रचनाएं हैं वो आपको अवधी और ब्रज दोनों ही भाषा में मिलती है। और यहाँ पे जो ऑप्शन है वो है अवधी भाषा, तो हम अवधी भाषा लगाएंगे। अगर कहीं ब्रज भी मिले तो वो भी लगा सकते हैं। और इनकी जो मुख्य रचना है रामचरितमानस, वो ब्रज भाषा में है। चलिए अगला प्रश्न है, सरस्वती पत्रिका के संपादक कौन हैं, कौन थे? तो सरस्वती पत्रिका के संपादक थे महावीर प्रसाद द्विवेदी। और इन्होंने जो है 1903 से लेके 1920 ईस्वी तक इसका कार्यभार संभाला था। सरस्वती पत्रिका का संपादन कार्य जो है 1903 से 1920 ईस्वी तक इन्होंने किया था। चलिए अगला, अगला प्रश्न है, संस्कृति के चार अध्याय किसकी रचना है? तो ये दिनकर की रचना है, रामधारी सिंह दिनकर की। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसका संबंध भारतीय काव्य शास्त्र से है? तो यहाँ पे देखिए लॉन्जाइनस, टी एस एलियट, प्लेटो, ये सारे जो है वो पाश्चात्य काव्यशास्त्र में आते हैं। यहाँ पे भामह जो है वो भारतीय काव्यशास्त्र के अंतर्गत आते हैं। आत्मजयी किस विधा की रचना है? तो आत्मजयी क्या है? कविता के अंतर्गत आता है।
अगला प्रश्न है, प्रेम की पीर किस कवि को कहा जाता है? तो प्रेम की पीर जो है वो जायसी को कहा जाता है और किस रचना के लिए कहा जाता है? तो तो उनके द्वारा पद्मावत जो है उसमें नागमती वियोग खंड जो उन्होंने लिखा है, उसमें जो विरह व्यंजना की है, तो इसलिए इनको प्रेम का पीर का कवि कहा जाता है। और अगर जायसी की जगह यहाँ घनानंद होता तो इन दोनों को ही प्रेम के पीर का कवि कहा जाता है। तो अपने ऑप्शन देख लीजिएगा कि कहाँ क्या आना है, क्या प्रश्न पूछा गया है। अगला प्रश्न है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल का हिंदी साहित्य का इतिहास किस भूमिका के रूप में प्रकाशित हुआ? तो ये प्रकाशित हुआ था हिंदी शब्द सागर की भूमिका के रूप में। चलिए अगला प्रश्न है, झूठा सच उपन्यास के लेखक कौन है? तो ये यशपाल जी का उपन्यास है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से प्रेमचंद की कहानी नहीं है। तो इसमें से उसने कहा था इनकी कहानी नहीं है, और ये किसकी कहानी है? तो ये चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी की कहानी है। चलिए मैंने आपको बताई दी है। चंद्रगुप्त नाटक के लेखक कौन है? तो इसके लेखक है जयशंकर प्रसाद। अगला प्रश्न है, किस रचना की कहानियाँ, किस रचनाकार की कहानियाँ मानसरोवर के नाम से प्रकाशित है? तो ये तो सबको पता है कि प्रेमचंद की कहानियाँ जो है वो मानसरोवर के नाम से प्रकाशित है। अगला प्रश्न है, रस सिद्धांत का प्रतिपादक आचार्य किसे माना जाता है? तो वो है भरत मुनि को। अगला प्रश्न है, बिल्ले सुर बकरी हा किसकी रचना है? तो ये रचना है निराला जी की, सॉरी ये निर, निराला जी की रचना है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, गीत गोविंद किसकी रचना है? तो गीत गोविंद किसकी रचना है? तो यहाँ पे गीत गोविंद जो है वो जयदेव की रचना है। अगला प्रश्न है, देखन में छोटे लगे घाव करे गंभीर, तो उक्ति किस कवि की रचनाओं के बारे में विख्यात है? तो ये चीज जो है बिहारी के लिए कहा गया है। उनकी रचनाओं के जो भाव हैं उससे हमें पता चलता है कि रचनाएं तो उन्होंने जो उनका सतसई है वो बहुत छोटे हैं, लेकिन उनके जो अर्थ पे आए तो बहुत बड़ा अर्थ जो है उनके सतसई से निकलता है, दोहे से निकलता है। अगला है, लक्षण लक्ष्य ग्रंथों की रचना किस काल में हुई थी? तो इसकी शुरुआत जो है वो रीति काल से हुई है। चलिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कामायनी का प्रथम सर्ग कौन सा है? तो इसका जो पहला सर्ग आता है वो है चिंता। चलिए अगला प्रश्न है, हिंदी कवि अमीर खुसरो के गुरु कौन थे? तो उनके गुरु थे शेख मुइनुद्दीन चिश्ती। तो अमीर खुसरो के गुरु जो थे वो थे निज़ामुद्दीन औलिया, चिश्ती नहीं है, निज़ामुद्दीन औलिया हैं। तो इनके गुरु का नाम निज़ामुद्दीन औलिया। चलिए अगला प्रश्न है, अष्टछाप के संस्थापक कौन थे? वो थे विट्ठल दास। तो वल्लभाचार्य के पुत्र विट्ठल नाथ के द्वारा जो है अष्टछाप की स्थापना की गई थी। अगला है, प्रति प्रगतिशील लेखक संघ के प्रथम अधिवेशन में अध्यक्षीय भाषण किसने दिया था? तो तो इसका जो सही उत्तर है वो है प्रेमचंद। अगला प्रश्न लेते हैं, कितने पाकिस्तान के रचयिता हैं? तो वो है कमलेश्वर कमलेश्वर कृत है ये। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी रचना गजानन माधव मुक्तिबोध की नहीं है? तो वो है असाध्य वीणा, अज्ञेय की रचना है। त्रिलोचन किस काव्यधारा के कवि हैं? तो त्रिलोचन जो है वो प्रगतिवादी कवि हैं। अगला प्रश्न है, कोर्ट मार्शल किस विधा की रचना है? तो कोर्ट मार्शल जो है वो क्या है? नाटक है। तो ये स्वदेश दीपक के द्वारा लिखा गया नाटक है। अगला प्रश्न है, अरे यायावर रहेगा याद रचना की विधा कौन सी है? तो इसकी विधा है ये यात्रा वृत्तांत है। चलिए अगला प्रश्न लेते हैं, बाणभट्ट की आत्मकथा के लेखक कौन है? तो इसके लेखक है हजारी प्रसाद हजारी प्रसाद द्विवेदी जी। चलिए अगला प्रश्न है, अमृतसर आ गया है कहानी के लेखक कौन है? तो इसके लेखक है भीष्म साहनी। अगला प्रश्न है, आषाढ़ का एक दिन नाटक के रचयिता कौन है? तो ये किसका नाटक है? मोहन राकेश का। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी रचना फणीश्वरनाथ रेणु की नहीं है? तो अशोक के फूल ये फणीश्वरनाथ रेणु की नहीं बल्कि हजारी प्रसाद द्विवेदी की रचना है। चलिए अगला प्रश्न है, गीतांजलि के रचयिता कौन है? तो गीतांजलि किसकी रचना है? रविंद्रनाथ टैगोर की।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा रचनाकार सूफी काव्यधारा से संबंधित नहीं है? तो वो है दादू दयाल, उनका अपना ही दादू पंथ था, तो वो सूफी काव्यधारा के अंतर्गत नहीं आते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी रचना तुलसीदास की नहीं है? तो इनमें से भक्तमाल जो है वो तुलसीदास की नहीं बल्कि ये नाभादास की रचना है। ठीक है, अगला प्रश्न लेते हैं, मजदूरी और प्रेम निबंध के लेखक कौन है? तो इसके लेखक हैं सरदार पूरन सिंह। अगला प्रश्न है, जूठन आत्मकथा के लेखक कौन है? तो जूठन ओम प्रकाश वाल्मीकि की आत्मकथा है, उनके द्वारा लिखित आत्मकथा है। आपका बंटी उपन्यास की लेखिका कौन है? तो आपका बंटी किनका है? मन्नू भंडारी का। स्वांग किस क्षेत्र का लोकनाट्य है? तो इसका सही उत्तर है ये हरियाणा का लोकनाट्य है। चलिए अगला प्रश्न लेते हैं, लोक साहित्य की पुस्तक द लीजेंड ऑफ पंजाब तीन भागों का संकलन किसने किया था? तो ये पुस्तक लिखी गई है आर सी टेम्पल के द्वारा। चलिए अगला प्रश्न है, रचनाकार के ने शिव शंभू के चिट्ठे में किस अंग्रेज अधिकारी पर व्यंग किया है? तो वो क्या गया है? लॉर्ड कर्जन पर। अगला प्रश्न है, आवत जात पनहिया टूटी बिसरी गयो हरिनाम किसकी काव्य पंक्तियां है? तो ये कुंभन दास की पंक्तियां हैं। चलिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन व्यंग्यकार के रूप में विख्यात है? तो इसमें से जो है हरिशंकर परसाई जो है वो व्यंग्यकार के रूप में विख्यात है। कुरुक्षेत्र रचना के रचयिता कौन है? तो कुरुक्षेत्र के रचनाकार हैं रामधारी सिंह दिनकर। रमैनी किसकी रचना है? तो रमैनी जो है वो कबीरदास की रचना है, साखी, सबद और रमैनी। पथ के साथी किस रचनाकार द्वारा रचित रेखा चित्र है? तो ये है महादेवी वर्मा कृत। अंधा युग काव्य नाटक किस पर आधारित है? तो ये महाभारत की कथा पर आधारित है। निम्नलिखित में से अरस्तु का कौन सा सिद्धांत है? तो अरस्तु का है विरेचन सिद्धांत। हिंदी का पहला अखबार कौन सा है? तो वो है उदंत मार्तंड। भक्तमाल के रचयिता कौन है? तो इसके रचयिता है नाभादास। अगला प्रश्न है, कबीर के संदर्भ में प्रयुक्त साखी शब्द से क्या अभिप्राय है? तो साखी का अभिप्राय होता है साक्षी। सिद्धों की संख्या कितनी बताई गई है? तो सिद्धों की संख्या जो है वो है चौरासी और नाथों की संख्या जो है वो है नौ। हिंदी का प्रथम महाकाव्य किसे माना जाता है?
तो हिंदी का पहला महाकाव्य जो माना जाता है वो है पृथ्वीराज रासो। गोरख जगायो जोग, भक्ति भगायो लोग, ये किसकी उक्ति है? तो ये उक्ति जो है बराबर पूछी जाती है, तो ये तुलसीदास की उक्ति है। दशरथ सूत तिहु लोक बखाना, राम नाम का मरम है आना, तो ये जो है किसकी उक्ति है? तो ये पंक्ति जो है वो कबीर दास की है। अगला प्रश्न लेते हैं, पुष्टि मार्ग के प्रवर्तक कौन हैं? तो पुष्टि मार्ग के प्रवर्तक है वल्लभाचार्य। रसखान का संबंध किस काव्य धारा से है? तो रसखान का संबंध जो है वो है कृष्ण काव्य धारा से। चंडी चरित्र के रचनाकार कौन है? तो इसके रचनाकार है गुरु गोविंद सिंह जी। सुख दुख में कौन सा समास है? तो इसमें द्वंद्व समास है। यदि गद्य कवियों की कसौटी है तो निबंध गद्य की कसौटी है, ये किसका कथन है? तो ये कथन जो है कि यदि गद्य कवियों की कसौटी है तो निबंध गद्य की कसौटी, ये किसका कथन है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का कथन है। वाक्य रसात्मक काव्यम, ये किसका कथन है? तो ये कथन है विश्वनाथ का। चलिए अगला प्रश्न लेते हैं। वीर रस का स्थायी भाव क्या होता है? तो इसका स्थायी भाव होता है उत्साह। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द शुद्ध है? तो इनमें से जो है श्रृंगार, ये सी तीन नंबर का ये शुद्ध है। निम्नलिखित में से किस कवि का नाम एक भारतीय आत्मा है? तो वो है माखनलाल चतुर्वेदी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी रचना नाटक नहीं है? तो इसमें से जो है कितने पाकिस्तान, ये जो है नाटक नहीं बल्कि ये उपन्यास है। निम्नलिखित में से किस कवि का संबंध रीति मुक्त काव्य धारा से नहीं है? तो देखिए इसमें से जो केशव है उनका संबंध रीति मुक्त से नहीं है। केशव दास जो है वो रीतिबद्ध कवि हैं। निम्नलिखित में से कौन सी कविता धूमिल की नहीं है? तो हरिजन गाथा जो है वो धूमिल की नहीं बल्कि नागार्जुन की है। कितनी नावों में कितनी बार किस कवि की रचना है? तो ये अज्ञेय की रचना है। अशोक के फूल किस लेखक के निबंध का निबंध संग्रह है? तो ये हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का निबंध संग्रह है। मैथिल कोकिल किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है विद्यापति को। पर्दा कहानी के लेखक कौन है? तो वो है यशपाल।
निम्नलिखित में से कौन सा लेखक यात्रा के लिए प्रसिद्ध है? तो राहुल सांकृत्यायन। परीक्षा गुरु उपन्यास के लेखक कौन हैं? तो वो हैं लाला श्रीनिवास दास। निज भाषा उन्नति है सब उन्नति को मूल, बिनु निज भाषा ज्ञान के मिलत नहीं को शूल। ये किसकी रचना है? तो ये रचना है भारतेंदु हरिश्चंद्र की। तो ये सारे प्रश्न थे जो कि जो सी यू ई टी की जो परीक्षा है उसमें पूछे गए थे 2021 में। और ऐसे ही और भी प्रश्न जो है वो सी यू ई टी की जो भी अभ्यर्थी परीक्षा दे रहे हैं उनके लिए और लेके आऊँगी। तो आप सभी को ये प्रश्न अच्छे लगे हो तो कमेंट ज़रूर करिएगा और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। धन्यवाद।